यश दयाल को 20 साल का अनुभव दे गया एक ओवर, कड़ी मेहनत से टीम इंडिया में बनाई जगह। पांच छक्के खाने के बाद ऐसा क्या किया कि चमक गई किस्मत। अर्शदीप और खलील देखते रह गए, यश दयाल ने मार दी टेस्ट में एंट्री। जानिए कौन है यश दयाल, जिनको पहली बार भारतीय टेस्ट टीम में मिला मौका। BCCI की राष्ट्रीय चयन समिति ने बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट मैच के लिए 16 सदस्यीय भारतीय टीम का ऐलान कर दिया है। दलीप ट्रॉफी में बेहतरीन गेंदबाजी करने वाले आकाशदीप और यश दयाल को टीम इंडिया में जगह दी गई है। यश दयाल को पहली बार भारतीय टेस्ट टीम में बुलावा आया है। यश दयाल आईपीएल में आरसीबी टीम की तरफ से खेलते हैं, वहीं घरेलू क्रिकेट में वो यूपी टीम का हिस्सा हैं। आपको बता दें कि यश दयाल का नाम लेने पर आपको रिंकू सिंह जरूर याद आएंगे। रिंकू सिंह की वजह से यह गेंदबाज एक समय डिप्रेशन का शिकार हो गया था। यश दयाल उत्तर प्रदेश के प्रयागराज के रहने वाले हैं। वो घरेलू क्रिकेट उत्तर प्रदेश के लिए खेलते हैं और यश दयाल हाल ही में दलीप ट्रॉफी में नजर आए थे, जहां उन्होंने काफी कमाल का प्रदर्शन किया था और चयनकर्ताओं के की नजर इन पे बनी, जिसकी वजह से उनको पहली बार भारतीय टीम में जगह मिल गई है। वहीं भारतीय टीम में टेस्ट टीम में जगह मिली है। घरेलू क्रिकेट में यश लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन उनको मौका नहीं मिल पा रहा था। आईपीएल 2024 में उन्होंने अपनी गेंदबाजी से सबका ध्यान अपनी तरफ खींचा था। यश ने आईपीएल सीजन 2024 में 14 मैच खेले, जिसमें उनके नाम 15 विकेट दर्ज रहे। आईपीएल 2023 में केकेआर के खिलाफ मैच में यश दयाल 20वां ओवर फेंक रहे थे। इसी ओवर में उनका सामना रिंकू सिंह के साथ हुआ, जिसमें रिंकू ने इनके एक ओवर में ही पांच छक्के जड़ दिए, जिसकी वजह से गुजरात टाइटंस को हार का सामना करना पड़ा था। वहीं इस ओवर के बाद यश दयाल डिप्रेशन का शिकार हो गए थे, लेकिन इसके बाद भी यश दयाल ने हार नहीं मानी और लगातार मेहनत करते रहे, जिसका फल उनको आखिरकार मिल गया। यश नई गेंद से बल्लेबाजों को खूब परेशान करते हैं। आपको बता दें कि यश दयाल ने प्रथम श्रेणी में 26 मैच खेले हैं। उन्होंने अब तक 76 विकेट चटकाए हैं। इसमें से एक बार उन्होंने 5 विकेट और 5 बार 4 विकेट लिए हैं। लिस्ट ए में उन्होंने कुल 20 मैचों में 32 विकेट लिए हैं। वहीं छप्पन टी ट्वेंटी यानी आईपीएल मैच में उन्होंने तिरपन विकेट हासिल किया है। वर्तमान में वह रॉयल चैलेंजर बेंगलोर का हिस्सा है। यश दयाल के अलावा भारतीय टीम में जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज, आकाशदीप को भी जगह मिली है। बुमराह का खेलना तो तय है और मोहम्मद सिराज का टेस्ट में शानदार रिकॉर्ड भी रहा है। ऐसे में वो बुमराह के साथी बन सकते हैं। भारतीय पिचों में दो से ज्यादा तेज गेंदबाज शायद ही दिखे। यही वजह है कि आकाशदीप के साथ यश दयाल बेंच पर बैठे जरूर दिख सकते हैं। हालांकि साल के अंत में भारत को ऑस्ट्रेलिया जाना है और दयाल टीम में बने रहें तो वहां मौका जरूर मिल सकता है। बाकी यश दयाल के इस परफॉर्मेंस को लेकर जो दिलीप ट्रॉफी में उन्होंने खेला, जिसके कारण उनका सिलेक्शन भारतीय टीम में हुआ, इसको लेकर आप क्या कुछ कहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और देखते रहें Sach Talks news.